नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। bc Sakhi महिलाओं के मानदेय से जुड़ी अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां सरकार ने होली से पहले सरकार ने किया bc Sakhi महिलाओं का मानदेय को लेकर बड़ा ऐलान। जहां सरकार ने बजट पास करते हुए 2023 और 24 को सरकार ने ध्यान में रखते हुए बहुत बड़ा ऐलान कर दिया गया है, जहां राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत bc Sakhi महिलाएं कार्य कर रही हैं, वह अन्य जो समूह सखी हैं, अन्य जो bc Sakhi महिलाओं से जुड़ी अन्य सखी हैं, उनके लिए भी सरकार ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। तो काफ़ी समय से इंतजार कर रही bc Sakhi महिलाओं के लिए जानने की ज़रूरत है कि उनके लिए सरकार ने क्या कुछ बजट में ऐलान करते हुए अब क्या कुछ नया पेश किया है, जिससे कि bc Sakhi महिलाओं की मानदेय से जुड़ी जो समस्याएं हैं वह सरकार जल्द ही उसको अब सुलझा सकती है। ऐसे में सरकार की तरफ से जो लेटर प्राप्त हो रहा है, जिसमें दिनांक 21 फरवरी 2023 का लेटर है, जिसमें प्रेक्षक हरिनाम संयुक्त सचिव उत्तर प्रदेश शासन के तरफ से यह लेटर प्राप्त हुआ है। सेवा में आयुक्त ग्राम विकास उत्तर प्रदेश ग्राम्य विकास अनुभाग सिक्स के अंतर्गत यह लेटर प्राप्त हो रहा है, जिसमें विषय है राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2022-23 में अनुदान संख्या तेरह सामान्य मद के अंतर्गत अवमुक्त केंद्रांश जो प्रथम किस्त है उसके द्वारा द्वितीय ट्रेंच एवं उसके सापेक्ष मैचिंग राजस्व की जो धनराशि है उसको निर्गत करने के संबंध में। तो सबसे बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए जो धनराशि से जुड़कर नई अपडेट आ रही है, जिसमें कि राजस्व की धनराशि निर्गत किए जाने के संबंध में आप सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है, जिसमें उपायुक्त विषय मिशन निर्देशक ग्राम्य राजी आजीविका मिशन के पत्रांक संख्या में देख सकते हैं, जिसमें दिनांक 21 एक 2023 के क्रम में अवगत कराना है। यानी कि जो इक्की इकतीस एक दो हज़ार तेईस का जो अपडेट था उसको लेकर सरकार ने उसको ध्यान में रखते हुए कि ग्राम्य विकास मंत्रालय की तरफ से यह लेटर प्राप्त हो रहा है, जिसमें N R L M forty nine A के तहत दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार बाईस द्वारा वित्तीय वर्ष जो 2022 और 2023 में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत अनुदान संख्या तेरह में केंद्रांश साठ प्रतिशत जो धनराशि है उसमें जो एक लाख इकहत्तर हजार पाँच लाख रुपए का यहाँ पर आय अवमुक्त किया गया है। तो सबसे बड़ी खबर कि आप सभी के लिए इतनी धनराशि सरकार की तरफ से आवंटित हो चुकी है, जिसके सापेक्ष मैचिंग राज राज्यांश जो है चालीस प्रतिशत इस पर काटा जाएगा और धनराशि आप सभी को इसमें जो इकहत्तर हजार तैतालीस लाख बनती है, परंतु राज्य सरकार द्वारा वित्तीय बजट प्राविधान के सापेक्ष मात्र जो है यहाँ पर पाँच हजार पाँच सौ पचपन लाख ही अवमुक्त होने की हेतु अव अवशेष है। ऐसे में इस प्रकार कुल धनराशि जो बनती है वह एक अरब साठ करोड़ छियासठ लाख इक्यानवे हजार मात्र यहाँ पर आपकी धनराशि सरकार की तरफ से, यहाँ पर राज्य और केंद्र सरकार की तरफ से आप सभी के लिए आवंटित की गई है, जिसमें सात साठ परसेंट जो है केंद्रांश और चालीस प्रतिशत जो है वह राज, राज्य की तरफ से मिलाकर यह हंड्रेड परसेंट जो आपका धनराशि है वह सरकार की तरफ से स्वीकृत कर दी गई है। अब इस पर जाकर बात करें कि जो चालीस और साठ परसेंट, जो चालीस परसेंट केंद्र सरकार और चालीस परसेंट राज्य सरकार की तरफ से स्वीकृत कर दी गई है, जिसमें कि निर्गत की जा रही है। और इसमें नंबर दो पर होगा, जिसमें अवगत संबंध में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि वित्तीय वर्ष 2022 और 2023 में राज्य सरकार द्वारा दी गई बजट व्यवस्था में से भारतीय भारत सरकार में पत्र इकतीस बारह दो हज़ार बाईस द्वारा अनुदान संख्या तेरह के अंतर्गत उपया अनुसार, जिसमें केंद्र के साठी और जिसमें कि जो एक लाख इकहत्तर हजार रुपये के समथिंग यहाँ पर सरकार जो पैसा दे रही है केंद्र सरकार, और उसमें चालीस परसेंट ऐड कर रही है, पाँच सौ पचपन लाख रुपए धनराशि यहाँ पर राज्य सरकार ऐड कर रही है। कुल मिला के बात करें तो रुपये की एक अरब साठ करोड़ छियासठ लाख इक्यानवे हजार रुपये मात्र आप सभी का यहाँ पर स्वीकृत कर लिया गया है, जिसमें कि आप सभी के लिए ग्राम्य विकास के निर्गत पर रखे जाने एवं व्यय किए जाने पर राज्य महोदया निम्नलिखित शर्तों एवं प्रतिबंधों के अधीन सहज स्वीकृत प्रदान किया जाएगा। अब इस पर bc sakhi और अन्य जो कार्य कर रही हैं उन सभी को यहाँ पर इसका पैसा आवंटित किया जाएगा। तो होली से पहले आप सभी को यह पैसा स्वीकृत होने जा रहा है, जिसमें आप सभी को धनराशि से जुड़ी समस्या है और अन्य जो bc sakhi महिलाएं की समस्याएं हैं उसको लेकर सरकार ने अब इस पर, राज्य सरकार अब इस पर अपनी अंतिम मोहर लगाने जा रही है और यह पैसा जो स्वीकृत हो चुका है उसको लेकर अब जल्द ही आपका मानदेय जो मिलेगा और जो मानदेय की जुड़ी समस्या है आप सभी का परमानेंट, उसको लेकर भी सरकार को नया ऐलान यहाँ पर कर सकती है। तो वित्तीय वित्तीय जो बजट है वह सरकार की तरफ से 2023 और 24 की सबसे बड़ी खुशखबरी आप सभी तक बहुत अच्छी खबर थी। तो इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट और योजनाओं से जुड़ी bc sakhi महिलाओं से जुड़ी नई जानकारी प्राप्त करने के लिए अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सरकार के इस तोहफे से आप कितना संतुष्ट है आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। तो मिलते हैं आप सभी को इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you, bye bye and take care.